आपको शौचालय मिला क्या?
हमको नहीं मिला सर।
आपको शौचालय मिला क्या?
नहीं मिला जी।
नहीं मिला। आपको शौचालय मिला क्या? ग्राम पंचायत में कितना विकास या सत्यानाश?
कुछ लोगों का ऐसा है कि पैसा निकल गया, लेटीनें बन गई कागज में, लेकिन उनकी खुद लेटीनें नहीं बनी।
हाँ। अच्छा।
प्रधान अपने आप बनवा के पैसा खा गया।
नमस्कार, मैं हूं अशोक कुमार और आप देख रहे हैं GLOBAL BHARAT का खास प्रोग्राम पंचायत पड़ताल। पंचायत पड़ताल में आज हम आ पहुंचे हैं उत्तर प्रदेश के उन्नाव जिले में और उन्नाव जिले के पूर्वा विधानसभा अंतर्गत ये भिटौली ग्राम सभा है साहब। और अक्सर तमाम सारे प्रोग्राम हम करते हैं, नदी के किनारे करते हैं, गंगा नदी के किनारे करते हैं, लेकिन एक बड़ी भयानक नदी यहाँ पर भी है इस ग्राम सभा में। हम कैमरामैन से चाहेंगे कि वो इस नदी को भी दिखाएं। दरअसल ये आप समझ लें कि हम दिखा रहे हैं कैसी नदी है। ये काली नदी है साहब, जिसके लिए ग्रामीण खून के आंसू रो रहे हैं। और ऐसा ही ऐसी नाली नहीं है, ये मेन रास्ता है और इसके ऊपर देखो गांव वालों ने पुल भी बना रखा है। शर्म आनी चाहिए प्रतिनिधियों को। तमाम सारी ऐसी बातें हैं। देश के संविधान को अगर देखना है तो गांव में आइए। इस समय गांव का चुनाव चल रहा है, तमाम सारे दावे और वादे के साथ लोग चुनाव लड़ने के लिए तो आ जाते हैं, लेकिन ये हाले बयां है उस गांव का जहां खून के आंसू ग्रामीण रो रहे हैं। बात इस देश में भले ही प्रधानमंत्री से शुरू होती हो, लेकिन बात खत्म होती है प्रधान पर, क्योंकि देश के प्रधानमंत्री या मुख्यमंत्री चाहे जितनी बड़ी योजनाएं बना लें, लेकिन उसको जमीन पर उतारना, लोगों तक पहुंचाना ग्राम प्रधान का काम है। अगर ग्राम प्रधान ऐसे निकलेंगे तो कितनी भी बड़ी सरकार हो वो फेल हो जाएगी। तमाम सारे यहाँ पे ग्रामीण हैं, हम उनसे बात करेंगे और उनसे जानेंगे कि आखिर में यहाँ ग्राम पंचायत में कितना विकास या सत्यानाश। एक बार जोरदार तालियों से आप अपना अपना स्वागत करिए, जोरदार तालियां बजाइए, अपने लिए बजाइए, अपने ग्राम के लिए बजाइए। और इसी के साथ हम प्रोग्राम की शुरुआत करेंगे। यहाँ पे तमाम सारी महिलाएं हैं, तमाम सारे पुरुष हैं, अपनी बात को यहाँ पर कहेंगे। भाई साहब, क्या नाम है आपका?
हमारा नाम विमलेश कुमार और मुन्नू दीक्षित है।
अच्छा, क्या कहेंगे आप?
जी। मेरे यहाँ ये पोजीशन है, ये हरजन बस्ती है और लमसम चार साल पाँच साल हो चुके हैं और किस प्रधान ने सुनवाई नहीं की। यहाँ तक कि लोगों ने एसडीएम को और यहाँ रेखपाल सबको सूचना दी, लेकिन कोई सुनवाई नहीं हुई। यहाँ रेखपाल और प्रधान ने मिलके यहाँ तक कि विधायक जी को भी सूचना दी गई, लेकिन कोई सुनवाई नहीं हुई। प्रधान अपने मनमानी काम किया है पाँच साल डंके की चोट से।
कोई सुनवाई नहीं। तो यहाँ पे तो जो विधायक हैं वो भी तो भारतीय जनता पार्टी के हैं साहब।
बस है, है, है विधायक, लेकिन जब सुनवाई नहीं होती यहाँ, यहाँ से कोई सुनवाई नहीं है। यहाँ लोग इतना परेशान है कि हर दौड़े, ये जो नापदान का पानी है लोगों घरों तक जाता है, बड़े बड़े कीड़े होते। यहाँ पर लॉकडाउन का समय था, पूरे हिंदुस्तान में आफत आई थी, लेकिन किसी ने ये नहीं सोचा कि ये हरजन बस्ती का क्या हाल होगा, किसी ने नहीं।
जी
हम लोगों ने कई बार इधर उधर सूचनाएं दी, पेपर में निकला, कोई सुनवाई नहीं हुई।
जी।
प्रधान अपने मन से करते, लोग दौड़ने वाले गए, उन्नाव तक गए, लेकिन रेखपाल यहाँ तक आते आते प्रधान अपने आप खत्म कर देता।
अच्छा, कोरोना का लॉकडाउन का समय था, तमाम सुरक्षा की बातें की गई, साफ सफाई की बात की गई, तमाम सारी समस्याएं पनपती हैं, तमाम सारी बीमारियां पनपती हैं, लेकिन यहाँ पे नजर मारने वाला कोई नहीं है। क्या नाम है आपका?
अब हमारा सावित्री नाम है।
सावित्री जी, क्या कहेंगे, आपके यहाँ विकास हुआ है नहीं हुआ है? प्रधान तो आ रहे हैं, तमाम सारे लोग आए हैं और और भी चुनाव लड़ने आ रहे हैं।
सारे सारे लोग आते हैं, कुछ भी नहीं कह के जाते हैं।
हाँ।
आप ऐसे चले जाते हैं देख के। पुलिस वाले दरोगा सब आते हैं, कुछ नहीं।
आप आपकी क्या समस्या है? आपको कुछ मिला? शौचालय मिला?
हमारा का शौचालय, हमारा खाली ए, हमारे बच्चे के लिए एक कलो वह लैटरिन मिली और हमको नहीं मिली लैटरिन।
आपको शौचालय नहीं मिला?
हाँ हाँ।
आपको शौचालय मिला क्या?
हमको नहीं मिला सर।
आपको शौचालय मिला क्या?
नहीं मिला जी।
नहीं मिला। आपको शौचालय मिला क्या? तो ये स्वच्छ भारत अभियान का नतीजा है। प्रधानमंत्री कहते हैं कि हमने करोड़ों रुपए दे दिए स्वच्छ भारत अभियान तहत, लेकिन ये शौचालय यहाँ पे तमाम सारे जो ग्रामीण हैं वो खुद बता रहे हैं कि उनको शौचालय नहीं मिला। हो सकता है कुछ लोगों को मिला भी हो, लेकिन स्वच्छ भारत अभियान की ये योजना है जो फेल नजर आ रही है, जबकि यहाँ पर पूरी तरीके से घोषित कर दिया गया है कि यहाँ पे शौचालय बन गए हैं पूरे उन्नाव जिले में। क्या कहेंगे आप? क्या नाम है आपका?
शिवशंकर।
क्या कहना चाहेंगे आप? कितना विकास?
पानी कुछ कोई विकास नहीं प्रधान अपनी मनमानी करता है, सारा पैसा खा गया है, टेंट बढ़ा लिया, अपना बिजनेस बना बढ़ा लिया। यहाँ सर चार साल से पानी भरा, प्रधान कहता मैं कुछ करूँगा नहीं, जो करना कर लो।
राशन मिलता है क्या?
राशन तो मिलता है, शौचालय नहीं मिला, विकास कुछ नहीं हुआ, सब प्रधान जेब में गया पैसा, सब
शौचालय मिला? विकास नहीं हुआ, सब प्रधान की जेब में गया।
जो बने हैं वो गिर रहे हैं।
जेब में गया।
अब आप नहीं कहना चाहेंगे?
यहाँ तक कि यहाँ तक कि पैसा भी
हाँ बताएं,
ईटा हमारा गिरवाया प्रधान ने
निकलवा लिया और कुछ लोगों का
हाँ,
मगर लैट्रिन नहीं बनवाई।
क्या करवा लिया प्रधान ने?
ईटा गिरवा दिया लैट्रिन नहीं बनवाई है।
उन्होंने नहीं बनवाई,
पैसा निकलवा लिया खाते से इनके।
पैसा।
पैसा निकलवा लिया, पैसा निकलवा लिया।
हाँ, कुछ लोगों के ऐसा है कि पैसा निकल गया, लेटीनें बन गई कागज में, लेकिन उनकी खुद लेटीनें नहीं बनी।
हाँ, अच्छा,
प्रधान अपने आप बनवा के पैसा खा गया।
पैसे खा गए। क्या कहना चाहेंगे आप?
अरे घर पे ईंटा आ जाता है, ईंटा फिर उठवा ले जाता है, फिर भी लाइटिंग नहीं बनाता है। और ना हमारे घर पे बुढ़े चल पाते हैं, ना कोई चल नहीं पाता। खेत में दूसरे खेत में जाओ तो भी मना करते हैं, तो घर पे कहाँ से लाइटिंग जाए?
हम्म हम्म
वो तो बाग में थोड़ी जगह है तो उधर ही हो जाते हैं।
मतलब बाहर जाना पड़ता है।
हाँ, बाहर जाना पड़ता है। हम लोग तो चलेगा, लेकिन मम्मी पापा कहाँ जाएंगे?
मौजूदा ग्राम प्रधान कौन है यहाँ पे?
विजय प्रधान, विजय गुप्ता।
विजय कुमार गुप्ता।
विजय कुमार गुप्ता है, मतलब पूरी तरीके से फेल है।
हाँ हाँ, पूरी तरह से फेल।
तो इस ग्राम पंचायत में क्या बदलाव होगा इस बार?
बदलाव करना ही चाहिए।
बदलाव होगा क्या?
होगा बाबू हमारे मत तो कुछ बदले खत्म कर दो।
क्या क्या खत्म कर दो
ये देखो नाला खोद के डाल दिया हुआ थुआ तक का और आज तक का ऐसे नाला में एक दिन गिर गया तो बोलो हम लू लू गए।
अरे सामने घर की बच्ची मर गई इसी पानी में गिर के, इसी
इसी पानी में? ये ये जो पानी भरा हुआ है, मैं कैमरामैन से कहूंगा कि देख लीजिए, ये ये नालियाँ ये नालियाँ भरी हुई हैं, इस तरीके से नाली भरी हुई है। और सिर्फ यहाँ पे नहीं, ये आप चले जाइए कम से कम सौ मीटर दूर तक जहाँ पे भी नज़र जा रही है, ये नाली यूं ही भरी हुई है। दूसरा आप देख लीजिए कि यहाँ से लेके जहाँ पे वो महिलाएं खड़ी नज़र आ रही हैं, ये मेन रास्ता है। जैसे ये पक्का रास्ता है उसी तरीके से पक्का रास्ता है, लेकिन जो घरों का पानी है वो इस तरीके से भरा हुआ है। मसलन यहाँ पे नाली की व्यवस्था नहीं होने की वजह से यहाँ पे मच्छर पनप रहे हैं, यहाँ पे पानी भरा हुआ है। और एक छोटी सी बच्ची।
अबोध बच्ची वो इसी पानी में गिरकर उसकी मौत हो जाती है, लेकिन देखने वाले कोई नहीं। जो जिम्मेदारान हैं वो अपनी आंखें मूंद लेते हैं। ऐसे ही पानी में जो जनप्रतिनिधि हैं उनको डूब मरना चाहिए। Global bharat सवाल है तो सवाल उठाएगा, सौ बार पूछेगा, और जिम्मेदारान यहाँ से अगर आंख मूंदेंगे तो यही वो लोग हैं जो वोट देकर आपको प्रधान बनाते हैं, आपको विधायक बनाते हैं, लेकिन यही वो लोग हैं जो आपको जमीन पर लाते हैं। फिलहाल भिटौली ग्राम सभा से इतना ही। हम फिर मिलेंगे किसी और ग्राम सभा में किसी और समस्या के साथ। नमस्कार।